बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम क्लास नाइन। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम करेंगे Unit 2 की Exercise 2.6 के Question 5 के थर्ड एंड फोर्थ पार्ट को। इससे कबल हम प्रीवियस वीडियोस में Exercise 2.6 के Question 1 to 5 question के फर्स्ट एंड सेकंड पार्ट तक डिटेल से इन तमाम क्वेश्चंस को डिस्कस कर चुकी हैं। इनके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप इनसे रिलेटेड भी Lecture ले सकते हैं। Exercise 2.6 के Question 5 के थर्ड पार्ट के अंदर चलते हैं। हमारा यहाँ पे क्वेश्चन है z is equal to 1 plus iota over 1 minus iota। तो इसके लिए हमने कैलकुलेट करना है z बार को, z plus z बार को, z minus z बार को और z multiply z bar for each of the following। तो हमारे पास यहाँ पे थर्ड पार्ट में जो z की वैल्यू दी हुई है वो फ्रैक्शन की फॉर्म में है, तो इसको हमने a plus b iota की फॉर्म में लेके आना है, ताकि अगर हम इसको इस फॉर्म में ले आएंगे तो इससे हमारे पास जो है वो a, b, c and d parts को सोल्व करना आसान हो जाएगा। तो अब इसको दूसरी फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए हम z की वैल्यू को थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। 1 plus iota over 1 minus iota, तो इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, इसका ये माइनस का साइन चेंज करके मल्टीप्लाई भी कर देंगे और डिवाइड भी कर देंगे, ठीक है। तो यूँ हमने 1 माइनस एयोटा था डिनोमिनेटर में और इस एयोटा वाली वैल्यू का साइन चेंज करके इसके साथ हमने मल्टीप्लाई भी किया और इसी के साथ हमने इस वैल्यू को डिवाइड भी किया, ठीक है। अब इसको आगे मज़ीद सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास जो z है वो इक्वल आ जाएगा, ऊपर दोनों वैल्यूज़ आपस में मल्टीप्लाई कर रही हैं तो ऊपर वाली वैल्यूज़ को ऊपर वाले से मल्टीप्लाई करना है और नीचे वाली दोनों वैल्यूज़ भी आपस में मल्टीप्लाई कर रही हैं, ठीक है। 1 प्लस एयोटा, 1 प्लस एयोटा, इन दोनों की मल्टीप्लिकेशन हो गई और नीचे है 1 माइनस एयोटा और 1 प्लस एयोटा, ठीक है। यहाँ पे जो फार्मूला हमारे पास अप्लाई होगा वो a plus b into a minus b। 1 minus iota ये हमारे पास a minus b की फॉर्म में है, जबकि 1 प्लस एयोटा ये हमारे पास a plus b की फॉर्म में है। जब इस फार्मूला को हम क्लोज करते हैं तो हमारे पास आ जाता है a square minus b square, ठीक है। तो हमने अपनी इस वैल्यू के ऊपर भी ये वाला फार्मूला अप्लाई करना है और अपनी इन वैल्यूज़ को a square minus b square में कन्वर्ट करना है। तो अब इसको आगे मज़ीद सिंप्लीफाई करते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास जो ऊपर वाली वैल्यूज़ हैं ये आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो इनकी मल्टीप्लिकेशन फाइंड करते हैं। 1 को पहले हमने मल्टीप्लाई करना है 1 प्लस एयोटा से, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे 1 और ब्रैकेट यूज़ कर लेंगे मल्टीप्लाई के लिए, और यहाँ पे हमारे पास 1 और मल्टीप्लाई करेंगे 1 प्लस एयोटा से, और उसके बाद है प्लस एयोटा, और प्लस एयोटा भी हमारा जो है वो मल्टीप्लाई कर रहा है आगे वाली ब्रैकेट के साथ, और ब्रैकेट में क्या है 1 प्लस एयोटा।
ठीक है। तो यूँ हमने वन को पहले इस सारी ब्रैकेट के साथ मल्टीप्लिकेशन की फॉर्म में लिखा, फिर हमने प्लस आयोटा को भी इस ब्रैकेट के साथ मल्टीप्लिकेशन की फॉर्म में लिख दिया, और डिवाइड में हमारा फार्मूला अप्लाई हो जाएगा a plus b a minus b. जब हम इसको क्लोज करेंगे तो आ जाएगा ए स्क्वायर, तो ए को रिप्रेजेंट करने के लिए यहाँ पे अब वन तो आ जाएगा वन स्क्वायर, फिर है फार्मूला में माइनस तो हम यहाँ पे माइनस लगाएंगे, फिर है फार्मूला में बी स्क्वायर, तो बी को रिप्रेजेंट करने के लिए यहाँ पे आयोटा तो आ जाएगा आयोटा स्क्वायर, ठीक है। अब इसको आगे मजीद सिंप्लीफाई करते हैं, तो z is equal to one को इस वन से मल्टीप्लाई किया तो one one time one plus one को आयोटा से मल्टीप्लाई किया तो आयोटा वन टाइम आयोटा, उसके बाद प्लस आयोटा को इस वन से मल्टीप्लाई किया तो आयोटा वन टाइम आयोटा आ गया, उसके बाद प्लस को इस प्लस से मल्टीप्लाई किया तो प्लस, और आयोटा को आयोटा की वैल्यू से मल्टीप्लाई करेंगे तो आयोटा और आयोटा जब मल्टीप्लाई करेंगे तो बेस सेम है इसलिए एक्सपोनेंट ऐड हो जाएंगे, वन प्लस वन टू आ जाएगा, ठीक है। तो यूं इन वैल्यूज़ की मल्टीप्लिकेशन से हमारे पास ये वैल्यू आ गई। अब यहाँ पे देखिए वन का स्क्वायर है तो वन का स्क्वायर लेंगे तो वन ही आ जाएगा, उसके बाद माइनस का साइन है, माइनस का साइन लगाया, फिर है आयोटा स्क्वायर, तो आयोटा स्क्वायर हमें पता है इक्वल होता है माइनस वन के, तो आयोटा स्क्वायर की प्लेस पे आ गया माइनस वन। अब इसको आगे मजीद सॉल्व करते हैं, तो यहाँ पे देखिए हमारे पास है one plus iota plus iota और उसके बाद है प्लस, और यहाँ पे आयोटा स्क्वायर, तो आयोटा स्क्वायर इक्वल होता है माइनस वन के, तो आयोटा स्क्वायर की प्लेस पे हमने माइनस वन लिख दिया, उसके बाद डिवाइड में आ गया वन और minus bracket mean multiply, minus multiply करा इस माइनस के साइन के साथ तो आ जाएगा प्लस और नेक्स्ट आ गया वन, ठीक है। तो यूं हमारे पास जो z की वैल्यू है इसको आगे मज़ीद सिंप्लीफाई करते हैं, तो यहाँ पे हमने z को एज इट इज़ पहले लिख दिया और उसके बाद है वन प्लस आयोटा, तो वन प्लस आयोटा लिखेंगे और फिर हमारे पास प्लस आयोटा है, ठीक है, one plus iota, one plus iota, फिर प्लस आयोटा, फिर प्लस आयोटा, उसके बाद प्लस को इस माइनस के साइन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस माइनस माइनस और नेक्स्ट क्या आ जाएगा वन, और डिवाइड में हमारे पास है वन प्लस वन, तो वन में वन ऐड करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा टू, ठीक है। अब इसको आगे मज़ीद सिंप्लीफाई करने के लिए यहाँ पे देखिए हमारे पास प्लस वन है और ये माइनस वन है, तो ये दोनों आपस में कट हो जाएंगे क्योंकि वन माइनस वन ज़ीरो आ जाता है, और रिमेनिंग हमारे पास क्या रह गया iota plus iota divided by two, ठीक है। वन आयोटा और वन आयोटा दोनों को ऐड करेंगे, वन प्लस वन है हमारे पास टू आयोटा आ जाएगा और डिवाइड में हमारे पास क्या आ गया टू, ठीक है। तो यूं हम जो है वो इस टू को जो कि न्यूमरेटर में है और ये टू डिनोमिनेटर में है, तो ये दोनों आपस में कट हो गए, टू वन टाइम टू और टू वन टाइम टू, और z की वैल्यू हमारे पास सिंप्लीफाई होके आ गई आयोटा, ठीक है। अब इस z की वैल्यू का हम A B C and D parts solve करते हैं। सबसे पहले हमने फाइंड करना है z बार को, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पे z की वैल्यू आ चुकी है जो कि आयोटा है, तो हम यहाँ पे लिख देंगे Z is equal to iota, ठीक है। ए पार्ट में हमने z बार को फाइंड करना है, तो इस z का z बार लेंगे तो बार का मतलब है कॉन्जुगेट, तो इस आयोटा का हमने कॉन्जुगेट लेना है। जब भी कॉन्जुगेट लेते हैं तो आयोटा वाली वैल्यू का साइन चेंज हो जाता है। इसका साइन यहाँ पे प्लस आयोटा है, जब ये कॉन्जुगेट में जाएगा तो प्लस आयोटा चेंज होके माइनस आयोटा हो गया, ठीक है। तो यूँ हमारे पास जो z बार है वो इक्वल आ गया माइनस आयोटा के। तो उसके बाद हमारा बी पार्ट है z प्लस z बार। तो अब हमें z में z बार की वैल्यू को ऐड करना है, प्लस करना है, ठीक है। ये हमारा बी पार्ट है, तो यहाँ पे z प्लस z बार है तो पहले z लिखा हुआ है, तो हमें यहाँ पे z की वैल्यू लिखेंगे और z इक्वल है आयोटा के, तो z की प्लेस पे आ गया आयोटा। उसके बाद है प्लस, तो यहाँ पे आ गया प्लस, फिर है z बार, ठीक है। तो z बार हमने फाइंड किया है, वो इक्वल आया है माइनस आयोटा के, ठीक है। तो z बार की प्लेस पे आ गया माइनस आयोटा। अब इसको आगे मजीद सोल्व करते हैं, तो यहाँ पे आ गया आयोटा, इस प्लस को ब्रैकेट में मल्टीप्लाई, प्लस को इस माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस माइनस माइनस, साथ में आ गया आयोटा, ठीक है। अब ये वन आयोटा है और ये प्लस आयोटा है, ये माइनस आयोटा है, तो वन माइनस वन जीरो हो जाता है, इसलिए कट हो जाएंगे। तो यूँ हमारे पास z प्लस z बार का आंसर आ जाएगा ज़ीरो। नेक्स्ट है हमारे पास सी पार्ट, वो है z माइनस z बार। तो अब हमें सब्ट्रैक्शन फाइंड करनी है, z में से z बार की वैल्यू को सेपरेट करना है, माइनस करना है। पहले z है तो हम यहाँ पे z की वैल्यू लिखेंगे और z हमारे पास इक्वल है आयोटा के, ठीक है। तो z की प्लेस पे आ गया आयोटा, फिर है हमारे पास माइनस का साइन, तो यहाँ पे आ गया माइनस, फिर है z बार, तो z बार की वैल्यू हमारे पास यहाँ पे आई थी माइनस आयोटा, ठीक है। तो z बार की प्लेस पे लिख देंगे माइनस आयोटा, z बार की प्लेस पे आ गया माइनस आयोटा, ठीक है। पहले z है तो हमने यहाँ पे z की वैल्यू आयोटा लिखी, फिर माइनस था, माइनस का साइन लगाया, फिर z बार था, z बार की वैल्यू को हमने ब्रैकेट में लिखा क्योंकि इसके साथ माइनस का साइन था। अब इसको आगे मजीद सॉल्व करते हैं, ये आयोटा आ गया, minus bracket mean multiply, minus को जब मल्टीप्लाई करेंगे माइनस के साइन के साथ तो आंसर आ जाएगा प्लस, और नेक्स्ट आ गया आयोटा, ठीक है। One iota plus one iota, one iota में वन आयोटा ऐड करेंगे तो टू आयोटा हो जाएंगे, ठीक है। वन प्लस वन टू आयोटा, तो यूं z माइनस z बार का आंसर आ गया टू आयोटा। डी पार्ट है हमारे पास z एंड z बार, तो ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई कर रहे हैं, बिटवीन में जब कोई साइन नहीं होता इट मीन्स कि ये दोनों वैल्यूज आपस में मल्टीप्लाई कर रही हैं, ठीक है। तो इनका प्रोडक्ट फाइंड करेंगे, इन दोनों की मल्टीप्लिकेशन फाइंड करेंगे। पहले z है तो यहाँ z की वैल्यू को लिखेंगे और z की वैल्यू है हमारे पास क्वेश्चन में आयोटा, तो z की प्लेस पे हम लिख देंगे आयोटा, इसको ब्रैकेट में लिख देंगे। फिर है z बार, ठीक है। तो z बार हमने फाइंड किया था, वो आया था माइनस आयोटा, तो z बार की प्लेस पे आ गया माइनस आयोटा, ठीक है। पहले z था तो z की वैल्यू, फिर z बार था, फिर z बार की वैल्यू, ये दोनों वैल्यूज आपस में मल्टीप्लाई कर रही हैं, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देते हैं। वन वन ज़ार वन ही आ जाएगा, साथ में ये माइनस का साइन आ गया। आयोटा को आयोटा से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन आयोटा की पावर वन और आयोटा की पावर वन, जब सेम बेस हो तो एक्सपोनेंट ऐड हो जाते हैं जब भी मल्टीप्लिकेशन हो रही हो। तो आयोटा को आयोटा से मल्टीप्लाई किया तो आ गया आयोटा स्क्वायर, ये माइनस का साइन है, इसको पहले लिखेंगे, फिर है अयोटा स्क्वायर, तो अयोटा स्क्वायर इक्वल होता है माइनस वन के, ये माइनस वैसे का वैसे ही लिखा और साथ में है अयोटा स्क्वायर, तो अयोटा स्क्वायर की प्लेस पे आ गया माइनस वन, इसको हमने ब्रैकेट में लिख लेना है, ठीक है। माइनस मल्टीप्लाई माइनस, तो माइनस को माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा प्लस वन, ठीक है। तो इस तरह से हमारे पास जो है वो डी पार्ट z multiply z bar, इसका आंसर आ गया प्लस वन। स्टार्ट से एक दफ़ा थर्ड पार्ट को सारे को देखते हैं। यहाँ पे हमारे पास z की वैल्यू थी और हमने z bar, z plus z bar, z minus z bar और z multiply z bar find करना था, ठीक है। तो हमने सबसे पहले क्या किया, ये जो z की वैल्यू थी जो कि फ्रैक्शन में दी हुई थी, इसको दूसरी फॉर्म में लेके जाने के लिए ए प्लस बी अयोटा की फॉर्म में लेके जाने के लिए हमने जो इसके डिनोमिनेटर में वैल्यू थी उसका साइन चेंज करके मल्टीप्लाई भी किया और डिवाइड भी किया। ऊपर वाली दोनों वैल्यूज़ आपस में मल्टीप्लाई कर रही हैं और नीचे वाली दोनों वैल्यूज़ आपस में मल्टीप्लाई कर रही हैं, इसलिए हमने ऊपर वाली वैल्यूज़ को भी ब्रैकेट में लिख दिया और नीचे वाली वैल्यूज़ को भी ब्रैकेट्स में लिख दिया। तो यहाँ पे ये दोनों वैल्यूज़ आपस में मल्टीप्लाई कर रही थी। पहले हमने इस वन को इस सारी ब्रैकेट के साथ मल्टीप्लिकेशन की फॉर्म में लिखा, फिर हमने इस प्लस अयोटा को भी वन प्लस अयोटा के साथ मल्टीप्लिकेशन की फॉर्म में लिखा और नीचे यहाँ पे कंप्लीट फार्मूला अप्लाई हो रहा था A square minus B square का। हमारे पास A plus B A minus B की प्ले के लिए की तरह से वैल्यूज़ मौजूद थी, A minus B A plus B. तो इसको हमने कन्वर्ट करना था A square minus B square की फॉर्म में। तो ए की प्लेस पे यहाँ पे आ गया वन इसका स्क्वायर, फिर माइनस बी की प्लेस पे यहाँ पे आ गया आयोटा इसका स्क्वायर। अब आगे इसको मजीद सॉल्व करने के लिए वन को हमने इन दोनों वैल्यू से मल्टीप्लाई किया, वन वन ज़ार one, one iota time iota, फिर अयोटा वन ज़ार अयोटा और अयोटा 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 स्क्वायर हो गया। यहाँ पे वन का स्क्वायर लिया, वन आ गया, माइनस आ गया, अयोटा स्क्वायर इक्वल है माइनस वन के, ये वैसे का वैसे ही। उसके बाद ये तीनों वैल्यूज़ वैसे की वैसे लिखे और अयोटा स्क्वायर की प्लेस पे माइनस वन को ब्रैकेट में लिख दिया, माइनस को माइनस मल्टीप्लाई किया प्लस, ठीक है। आगे इसको मजीद सिंप्लीफाई किया तो इस तरह हमारे पास इसको सिंप्लीफाई करने से, मोर सिंप्लीफाई करने से z की वैल्यू आ गई अयोटा। फिर इस z की वैल्यू का ए पार्ट में था z बार फाइंड करें, तो हमने z बार फाइंड करने के लिए अयोटा जो आया हुआ था z की वैल्यू उसका जस्ट साइन चेंज कर दिया, इससे z का कंजुगेट आ गया, ठीक है। उसके बाद हमारे पास बी पार्ट, बी पार्ट में दोनों वैल्यूज़ ऐड करनी थी, पहले z था तो पहले z की वैल्यू फिर प्लस लगा के z बार की वैल्यू, इसको आगे सिंप्लीफाई किया तो ये आंसर आ गया। यहाँ सब्ट्रैक्शन करनी थी, दोनों वैल्यूज़ पुट करके सब्ट्रैक्शन की तो टू अयोटा आंसर, और यहाँ पे इन दोनों की मल्टीप्लिकेशन की थी तो इन दोनों को मल्टीप्लाई किया तो आंसर आ गया प्लस वन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फोर्थ पार्ट के अंदर चलते हैं तो यहाँ पे भी हमारे पास जो z की वैल्यू है वो फ्रैक्शन की फॉर्म में न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर की फॉर्म में लिखी हुई है, तो इसको हमने a प्लस बी अयोटा की फॉर्म में लेके आना है ताकि हमारे पास जो हमने A B C D parts find करने हैं, z bar, z plus z bar, z minus z bar, z multiply z bar, इनको सॉल्व करने में आसानी रहे, ठीक है। तो इसको फ्रैक्शन से दूसरी फॉर्म में चेंज करने के लिए उसी तरह से हमने जैसे कि प्रीवियस पार्ट में किया है वैसे ही हम क्या करेंगे, जो डिनोमिनेटर में हमारे पास वैल्यू है, ऊपर वाली वैल्यू फोर माइनस थ्री आयोटा वैसे के वैसे ही और टू प्लस फोर आयोटा वैसे का वैसे ही, और यहाँ पे हमने मल्टीप्लाई का साइन यूज़ करके इस डिनोमिनेटर वाली वैल्यू का जो आयोटा के साथ वाली वैल्यू है उसका साइन चेंज करके हमने मल्टीप्लाई भी करना है। टू प्लस फोर आयोटा है तो चेंज होके टू माइनस फोर आयोटा ऊपर भी आ जाएगा और टू माइनस फोर आयोटा नीचे भी आ गया, ठीक है। जिसके साथ मल्टीप्लाई किया उसी के साथ डिवाइड भी, ठीक है। अब ऊपर वाली वैल्यूज़ आपस में मल्टीप्लाई कर रही हैं तो इन दोनों वैल्यूज़ को मल्टीप्लिकेशन की फॉर्म में लिखते हैं, फोर माइनस थ्री आयोटा और दूसरी वैल्यू है टू माइनस फोर आयोटा। और यहाँ पे हमारे पास यहाँ भी ऊपर वाली वैल्यूज़ ऊपर वाली वैल्यूज़ से मल्टीप्लाई कर रही हैं और नीचे वाली वैल्यूज़ नीचे वाली वैल्यूज़ से मल्टीप्लाई कर रही हैं। टू प्लस फोर आयोटा मल्टीप्लाई कर रहे हैं टू माइनस फोर आयोटा से। अब इनकी मल्टीप्लिकेशन फाइंड करते हैं तो यहाँ पे देखिए हमारे पास जो न्यूमरेटर में वैल्यूज़ हैं ये आपस में मल्टीप्लाई करेंगे। पहले इस फोर को हमने इस सारी ब्रैकेट के साथ मल्टीप्लिकेशन की फॉर्म में लिखना है, तो फोर को पहले मल्टीप्लिकेशन की फॉर्म में लिखेंगे इस वैल्यूज़ के साथ, फोर ब्रैकेट में मल्टीप्लाई टू माइनस फोर आयोटा। उसके बाद इस माइनस थ्री आयोटा को भी हमने इस पूरी ब्रैकेट के साथ मल्टीप्लिकेशन की फॉर्म में लिखना है, minus three iota bracket mean multiply two minus four iota. और डिवाइड में हमारे पास प्रीवियस क्वेश्चन की तरह यहाँ पे भी कंप्लीट फार्मूला अप्लाई हो रहा है A square minus B square का। जब इसको ओपन करते हैं तो आ जाता है A plus B into A minus B. हमारे पास A plus B A minus B की आ, को रिप्रेजेंट करने के लिए यहाँ पे जो वैल्यूज़ हैं वो टू प्लस फोर आयोटा और टू माइनस फोर आयोटा है। ए को रिप्रेजेंट करने के लिए टू है जबकि बी को रिप्रेजेंट करने के लिए फोर आयोटा। इस तरह ए को रिप्रेजेंट करने के लिए टू, फिर माइनस माइनस बी को रिप्रेजेंट करने के लिए फोर आयोटा। इसको हमने इस फॉर्म के अंदर यानी कि फार्मूला की क्लोज फॉर्म में लिखना है। ए स्क्वायर, तो ए को रिप्रेजेंट करने के लिए टू तो आ जाएगा टू स्क्वायर, फिर है फार्मूला में माइनस तो यहाँ पे आ गया माइनस, फिर है फार्मूला बी स्क्वायर, तो बी को रिप्रेजेंट करने के लिए यहाँ पे है फोर आयोटा तो आ जाएगा फोर आयोटा और इसके ऊपर स्क्वायर, ठीक है। अब इसको आगे मजीद सोल्व करते हैं तो यहाँ पे देखें हमारे पास ये फोर मल्टीप्लाई कर रहा है इन दोनों वैल्यूज़ के साथ, तो फोर को दोनों वैल्यूज से मल्टीप्लाई कर देंगे, four two time eight minus four four time sixteen और साथ में आ गया इसके आयोटा, ठीक है। अब थ्री आयोटा को टू के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, ये माइनस का साइन आ गया, थ्री टू टाइम सिक्स और साथ में आ गया आयोटा। उसके बाद हमने माइनस को मल्टीप्लाई इस माइनस के साथ मल्टीप्लाई किया, माइनस को माइनस के साथ तो आ गया प्लस, और थ्री को इस फोर से मल्टीप्लाई किया तो थ्री फोर ज़ार ट्वेल्व, और आयोटा को आयोटा से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा आयोटा स्क्वायर, ठीक है। थ्री आयोटा को फोर आयोटा के साथ मल्टीप्लाई किया, थ्री फोर ज़ार ट्वेल्व, आयोटा को आयोटा से मल्टीप्लाई किया तो आयोटा स्क्वायर, ठीक है। तो यूं हमने फोर को भी इन दोनों वैल्यूज से मल्टीप्लाई कर दिया और हमने थ्री आयोटा को भी इन दोनों वैल्यूज के साथ मल्टीप्लाई कर दिया।
तो हमारे पास डिवाइड में यहाँ पे है टू स्केयर, तो टू का स्केयर लेंगे तो आ जाएगा फोर, ठीक है। टू के स्केयर का मतलब है टू को टू से मल्टीप्लाई करना, तो टू टू ज़ार फोर आ गया। उसके बाद है माइनस का साइन, तो माइनस आ गया। यहाँ पे है फोर के ऊपर भी स्केयर है और एयोटा की वैल्यू के ऊपर भी स्केयर है, तो हमने फोर का स्केयर लिया, तो फोर के स्केयर का मतलब है कि हमने फोर को फोर से मल्टीप्लाई करना है, तो फोर फोर टाइम यहाँ पे आ गया सिक्सटीन, इसको हम ब्रैकेट में लिखेंगे। और यहाँ पे है अयोटा स्केयर, तो अयोटा स्केयर इक्वल होता है माइनस वन के, तो अयोटा स्केयर की प्लेस पे हमने माइनस वन लिख दिया, ठीक है। अब इसको आगे मजीद सॉल्व करते हैं, ठीक है। टू का स्केयर लेके फोर आ गया, माइनस वैसे के वैसे ही, फोर का स्केयर लेके सिक्सटीन और अयोटा स्केयर ओपन किया तो माइनस वन, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा z is equal to eight minus sixteen iota minus six iota plus twelve, और यहाँ पे अयोटा स्केयर है, तो अयोटा स्केयर हमारे पास इक्वल होता है माइनस वन के, तो अयोटा स्केयर की प्लेस पे हमने लिख दिया माइनस वन। उसके बाद डिवाइड में आ जाएगा फोर, ये माइनस ब्रैकेट्स में मल्टीप्लाई, इस माइनस के साथ मल्टीप्लाई कर रहा है तो माइनस माइनस आ गया प्लस, और सिक्सटीन वन ज़ार आ गया सिक्सटीन। अब इसको आगे मजीद सिंप्लीफाई करते हैं, तो यहाँ पे आ गया z is equal to eight minus sixteen iota minus six iota, और यहाँ पे देखें ये प्लस ब्रैकेट में मल्टीप्लाई, ये प्लस मल्टीप्लाई कर रहा है माइनस के साइन के साथ, प्लस को मल्टीप्लाई करेंगे माइनस से तो आ जाएगा माइनस, और ट्वेल्व वन टाइम आ जाएगा ट्वेल्व, और डिवाइड में फोर में सिक्सटीन प्लस करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा ट्वेंटी, ठीक है। सिक्सटीन में फोर ऐड करने से फोर प्लस सिक्स टेन, ये जीरो आ गया, वन कैरी और वन प्लस वन टू, तो सिक्सटीन प्लस फोर हो गया ट्वेंटी। अब इसको आगे मजीद सॉल्व करते हैं, तो यहाँ पे हमने क्या करना है, आ, वो जो रियल पार्ट्स हैं उनको पहले लिख लेना है, जिनके साथ अयोटा नहीं है वो रियल पार्ट्स होते हैं, और जिनके और जो इमेजिनरी पार्ट्स हैं क्वेश्चन में उनको हमने सेपरेट लिख लेना है, ठीक है। तो हम लिखेंगे z is equal to eight और फिर हम लिखेंगे माइनस ट्वेल्व, ठीक है। हमने रियल पार्ट्स लिख लिए क्वेश्चन के एट और माइनस ट्वेल्व, और फिर हमने इमेजिनरी पार्ट्स लिख लिए और वो है माइनस सिक्सटीन अयोटा और माइनस सिक्स अयोटा, और डिवाइड में है हमारे पास ट्वेंटी, तो ये ट्वेंटी वैसे का वैसे ही, ठीक है। एट माइनस ट्वेल्व ये रियल पार्ट्स थे, इनको पहले, इमेजिनरी पार्ट्स थे minus sixteen iota minus six iota, इनको बाद में लिख लिया, divided by twenty divided by twenty वैसे का वैसे ही आ गया। अब इसको आगे मजीद सिंप्लीफाई करके z की वैल्यू को सॉल्व करते हैं, तो यहाँ पे देखिए एट माइनस ट्वेल्व, तो ट्वेल्व के साथ माइनस का साइन है और एट के साथ जो है वो प्लस का साइन है, ठीक है। ऑपोजिट साइंस हो तो माइनस करते हैं, तो ट्वेल्व में से एट माइनस करेंगे तो फोर आ जाएगा। ग्रेटर वैल्यू ट्वेल्व है, इसके लिए इसके साथ माइनस का साइन, तो यूं एट माइनस ट्वेल्व का आंसर क्या आ गया, माइनस फोर। अब यहाँ पे देखिए हमारे पास दोनों साइन जो हैं वो माइनस के हैं, माइनस सिक्सटीन और माइनस सिक्स। जब दोनों साइन माइनस के हों तो हमें प्लस करना होता है, ठीक है, लेकिन आंसर के साथ साइन माइनस का लगाना होता है। अब इनको प्लस करते हैं, सिक्स और सिक्स ट्वेल्व, तो ये टू यहाँ पे आ गया और ये वन जो है वो कैरी चला गया, वन प्लस वन आ गया टू। तो यूँ माइनस सिक्सटीन आयोटा और माइनस सिक्स आयोटा क्या आ गया, माइनस ट्वेंटी टू आयोटा, ठीक है। दोनों साइन माइनस के हो तो प्लस करते हैं, सिक्सटीन में सिक्स ऐड किया तो ट्वेंटी टू, साथ में साइन माइनस का लगाते हैं और इसके साथ आयोटा आ गया और डिवाइडेड बाय है ट्वेंटी, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए दोनों का जो डिनोमिनेटर है वो ट्वेंटी है, तो हम रियल पार्ट का जो, अ, रियल पार्ट को सेपरेट लिख लेंगे और इमेजिनरी पार्ट को सेपरेट लिख लेंगे। Minus four over twenty separate लिख लेंगे और minus twenty two iota over twenty जो है वो सेपरेट लिख देंगे, ठीक है। चूंकि दोनों का डिनोमिनेटर ट्वेंटी है तो हमने फोर का अलहदा लिख दिया और ट्वेंटी टू का ट्वेंटी जो है वो सेपरेट लिख दिया। अब यहाँ पे देखिए इन दोनों की कटिंग पॉसिबल है तो इन दोनों की कटिंग कर लेंगे, टू के टेबल से ये कट हो सकते हैं और जबकि ये फोर के टेबल से भी कट हो सकते हैं। फोर वन टाइम फोर और फोर फाइव ज़ार ट्वेंटी, ठीक है। ग्रेटर नंबर से कटिंग करते हैं जब भी, अगर पॉसिबल हो तो ग्रेटर नंबर से कटिंग की जा सकती है, ठीक है। माइनस वन ओवर फाइव है तो ये आ गया यहाँ पे माइनस वन ओवर फाइव, यहाँ पे आ गया माइनस। अब ये दोनों वैल्यूज़ हमारी जो सी हैं वो टू के टेबल से डिवाइड हो सकती हैं, ठीक है। तो टू के टेबल से इनको कट कर देते हैं, टू वन टाइम टू और टू वन टाइम टू और टू टेन टाइम ट्वेंटी, ठीक है। तो यू यहाँ पे क्या आ गया इलेवन ओवर टेन। अब आगे मजीद इनकी कटिंग पॉसिबल नहीं है, ये दोनों किसी एक टेबल में नहीं आते। तो यूँ ए प्लस बी आयोटा की फॉर्म में हमारी वैल्यू आ गई, पहली रियल पार्ट और दूसरी इमेजिनरी पार्ट। अब इसको यूज़ करते हुए जो है वो हम z बार और z plus z bar, z minus z bar और z multiply z bar find करते हैं। हमारे पास जो ए पार्ट है वो है z बार, तो z बार फाइंड करने के लिए हम पहले z की वैल्यू जो हमने फाइंड किया उसको लिख लेते हैं और z की वैल्यू है हमारे पास minus one over five minus eleven over ten iota. तो अब इसका कंजुगेट फाइंड करना है, मीन्स के z बार फाइंड करना है। तो जब भी, अ, z बार या z का कंजुगेट लेना हो तो कंजुगेट में हमने आयोटा वाली वैल्यू का साइन चेंज करना होता है, ठीक है। माइनस वन ओवर फाइव वैसे का वैसे ही आ गया और ये आयोटा की वैल्यू का साइन यहाँ पे माइनस है तो ये चेंज हो जाएगा प्लस में और आगे आ गया इलेवन ओवर टेन आयोटा, ठीक है। तो यूँ ए पार्ट z बार उसका आंसर हमारे पास आ गया minus one over five plus eleven over ten iota. B part solve करते हैं। बी पार्ट में हमने z में z बार की वैल्यू को ऐड करना है, प्लस करना है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे z plus z bar is equal to, तो पहले यहाँ पे z है तो हम यहाँ पे z की वैल्यू को लिखेंगे और z की वैल्यू हमारे पास क्या है माइनस वन ओवर फाइव, यहाँ पे आ गया minus one over five minus eleven over ten iota.
ठीक है। तो z की प्लेस पे z की वैल्यू आ गई। उसके बाद है बिटवीन में प्लस का साइन, तो यहाँ पे आ गया प्लस, और फिर है z बार, ठीक है। तो z बार की हमारे पास क्या वैल्यू आई हुई है, माइनस वन ओवर फाइव, इसको हम ब्रैकेट में लिख देंगे माइनस वन ओवर फाइव, और उसके बाद है plus eleven over ten iota. तो यूँ हमने z की प्लेस पे z की वैल्यू प्लस का साइन यूज़ करते हुए z बार की प्लेस पे z बार की जो वैल्यू है ये वो लिख दी, ठीक है। अब इसको आगे सिंप्लीफाई करते हैं, माइनस वन ओवर फाइव वैसे का वैसे ही, माइनस इलेवन ओवर टेन भी वैसे का वैसे ही लिख देंगे, और उसके बाद इस प्लस को मल्टीप्लाई करेंगे माइनस के साइन के साथ, प्लस माइनस माइनस, और नेक्स्ट आ गया वन ओवर फाइव, और उसके बाद आगे है प्लस इलेवन ओवर टेन और साथ में आ गया आयोटा, ठीक है। अब यहाँ पे हमने क्या करना है कि हमारे पास यहाँ पे देखेंगे minus eleven over ten iota minus में है और ये plus eleven over ten iota plus में है, दोनों वैल्यू सेम है, eleven over ten iota, eleven over ten iota, इसका साइन माइनस है, इसका साइन प्लस है, इसलिए ये दोनों वैल्यूज कैंसिल हो जाएंगी, ठीक है, क्योंकि इनको सॉल्व करने से आंसर जीरो आ जाना था, इलेवन में से इलेवन माइनस करने थे जीरो हो जाना था, इसलिए ये दोनों वैल्यूज़ कट हो जाती हैं। प्लस माइनस की वैल्यू सेम हो तो वो कैंसिल हो जाती हैं। रिमेनिंग क्या रह गया, minus one over five and minus one over five. तो अब इनको आगे मजीद सॉल्व करने के लिए हमने इन दोनों वैल्यूज़ का एलसीएम ले लेना है, और फाइव और फाइव है डिनोमिनेटर में, सेम वैल्यूज़ हो तो वही वैल्यू एलसीएम आ जाती है। फाइव और फाइव का एलसीएम आ गया फाइव। एलसीएम को नीचे वाली वैल्यू से डिवाइड करना होता है, ठीक है, और डिवाइड करने से जो आंसर आता है उसको ऊपर वाले से मल्टीप्लाई करना होता है। फाइव को फाइव पे डिवाइड करेंगे, फाइव फाइव से कट हो गया, आंसर आ गया डिवाइड करने से वन। इस वन को मल्टीप्लाई करना है ऊपर वाले माइनस वन से, तो वन वन टाइम क्या आ जाएगा वन, और साथ में आ गया माइनस का साइन, तो यूँ यहाँ पे हम लिख देंगे माइनस वन। उसके बाद यहाँ पे है माइनस का साइन, तो ये वैसे का वैसे ही आ गया। यहाँ भी फाइव को फाइव पे डिवाइड किया, आंसर है वन, और वन को ऊपर वाले वन से मल्टीप्लाई किया तो आ गया वन। तो यूँ दोनों साइन माइनस क्यों, तो ऐड किया जाता है, वन में वन ऐड किया तो टू, लेकिन साथ आंसर के साइन माइनस का लगाना लगाया जाता है। माइनस वन और माइनस वन का आंसर क्या आ गया माइनस टू, और डिवाइड में आ गया फाइव। तो यूँ हमारे पास जो आ, इसका बी पार्ट था z प्लस z बार, वो हमारे पास इक्वल आ गया माइनस टू ओवर फाइव के। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सी पार्ट है z माइनस z बार, तो यहाँ पे हमने z में से z की बार को जो है वो सब्ट्रैक्ट करना है। तो पहले z है यहाँ पे, तो हम z की वैल्यू को लिखेंगे और फिर z बार है और फिर z बार की वैल्यू को लिखेंगे। तो z है तो z की वैल्यू हमारे पास है minus one over five minus eleven over ten iota, minus one over five minus eleven over ten iota, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखिए हमारे पास जो है वो माइनस का साइन है बिटवीन में, तो यहाँ पे हम माइनस का साइन यूज़ करेंगे और फिर ब्रैकेट यूज़ कर लेंगे। जब भी माइनस का साइन हो और आगे और एक टर्म हो तो फिर हमें ब्रैकेट यूज़ कर लेना होती है, क्योंकि माइनस जो है वो अंदर साइंस को चेंज कर देता है। फिर है z बार, तो यहाँ पे हमें z बार की वैल्यू लिखनी है और z बार की वैल्यू है हमारे पास minus one over five plus Minus one over five plus eleven over ten iota. तो अब इसको आगे मज़ीद सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे देखें हमारे पास जो वैल्यू है माइनस वन ओवर फाइव ये वैसे के वैसे ही आ गई, माइनस इलेवन ओवर टेन भी वैसे का वैसे ही आयोटा, और ये माइनस का साइन ब्रैकेट में मल्टीप्लाई करा है इस माइनस के साइन के साथ, तो माइनस को माइनस से मल्टीप्लाई किया तो आ गया प्लस और नेक्स्ट आ गया वन ओवर फाइव, और उसके बाद माइनस ब्रैकेट में मल्टीप्लाई ये प्लस, तो माइनस को प्लस से मल्टीप्लाई किया तो माइनस हो गया और नेक्स्ट आ गया इलेवन ओवर टेन और साथ में आ गया आयोटा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए माइनस वन ओवर फाइव है, ये प्लस वन ओवर फाइव है, तो ऑपोजिट साइन और सेम वैल्यूज है, इसलिए ये दोनों वैल्यूज कट हो गई, ठीक है। और रिमेनिंग हमारे पास क्या रह गया, minus eleven over ten iota और second value minus eleven over ten iota. तो अब हमें इन दोनों वैल्यूज़ का एलसीएम ले लेना है, दोनों का डिनोमिनेटर सेम है इसलिए एलसीएम टेन आ गया। टेन को टेन पे डिवाइड किया, आंसर है वन, वन को माइनस इलेवन से मल्टीप्लाई किया तो माइनस इलेवन ही आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे भी टेन को टेन पे डिवाइड करेंगे वन आ जाएगा, वन को माइनस इलेवन आयोटा से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस इलेवन आयोटा ही आ जाएगा। यहाँ पे देखिए दोनों साइन माइनस के हैं और दोनों आयोटा वाली वैल्यूज़ हैं, अगर दोनों वैल्यूज़ माइनस की हों तो हमें प्लस करना होता है, ठीक है। वन प्लस वन टू और वन प्लस वन टू और साथ में साइन जो है वो माइनस का लगाना होता है। माइनस इलेवन आयोटा और माइनस इलेवन आयोटा आ जाएगा माइनस ट्वेंटी टू आयोटा और डिवाइडेड बाय आ जाएगा टेन। तो अब हमें इन दोनों की कटिंग कर लेनी है, ठीक है। इन दोनों को कट कर लेना है हमने टू के टेबल से, टू वन टाइम टू और two one time two, two eleven time twenty two और टू फाइव टाइम टेन। तो यूँ हमारे पास जो फाइनल आंसर है वो आ गया माइनस इलेवन ओवर फाइव, ऊपर इलेवन आ गया ट्वेंटी टू की कटिंग करने से टू के टेबल से, और नीचे टू फाइव ज़ार टेन और साथ में आ गया आयोटा। तो यूँ हमारे पास जो z माइनस z बार है उसको हमने इन दोनों वैल्यूज़ को z में से z बार की वैल्यू को सेपरेट किया है, तो हमारे पास फाइनल आंसर आ गया minus eleven over five iota. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डी पार्ट के नेम चलते हैं। डी पार्ट है z z बार। तो यहाँ पे हमने z की वैल्यू को z बार के साथ जो है वो मल्टीप्लाई करना है। पहले यहाँ पे z है तो हम z की वैल्यू को लिखेंगे और वो है हमारे पास आई हुई minus one over five minus eleven over ten iota, ठीक है। ये दोनों वैल्यूज़ आपस में मल्टीप्लाई करी हैं इसलिए हमने इनको ब्रैकेट्स में लिखना है। फिर है z बार, तो सेकेंडली यहाँ पे z बार की वैल्यू लिखना है और वो है minus one over five plus eleven over ten iota.
ठीक है। तो z की प्लेस पे हमने z की वैल्यू, ठीक है, इसको लिख दिया और z बार की प्लेस पे हमने इसकी वैल्यू इसको लिख दिया, ठीक है। अब इसको आगे सॉल्व करते हैं तो यहाँ पे देखिए हमारे पास एक कंप्लीट फार्मूला अप्लाई हो रहा है और फार्मूला कौन सा है, A plus B A minus B, ठीक है। यहाँ पे बिटवीन में प्लस का साइन है और यहाँ पे बिटवीन में माइनस का साइन है, ठीक है, प्लस और माइनस, यहाँ भी वन ओवर फाइव है, यहाँ भी वन ओवर फाइव है। इट मीन्स के ए की प्लेस पे यहाँ पे आ गया one over five, one over five और बी की प्लेस पे आ गया eleven over ten, eleven over ten, iota और आयोटा, ठीक है। तो इन, इन फॉर्म्स में हमारे पास यहाँ पे क्वेश्चन मौजूद है। जब हम इसको कन्वर्ट करेंगे A square minus B square की फॉर्म में, ठीक है, तो यहाँ पे कंप्लीट फार्मूला हमारे पास जो अप्लाई हो रहा है वो A minus B A plus B का हो रहा है। तो इसको हमने चेंज करना है A square minus B square की फॉर्म में। तो ए को रिप्रेजेंट करने के लिए हमारे पास माइनस वन ओवर फाइव है, तो ए की प्लेस पे हम लिखेंगे माइनस वन ओवर फाइव और ए की वैल्यू के ऊपर स्क्वायर है तो यूं हम ए की वैल्यू के ऊपर स्क्वायर डाल देंगे। फिर है फार्मूला में माइनस तो हम माइनस लिख देंगे। फिर है फार्मूला में बी स्क्वायर, तो बी की प्लेस पे हमारे पास है इलेवन ओवर टेन आयोटा और इलेवन ओवर टेन आयोटा और बी की वैल्यू के ऊपर भी स्क्वायर है तो यहाँ इसके ऊपर भी आ गया स्क्वायर, ठीक है। तो यूं ए माइनस बी और ए प्लस बी था तो आ गया A square minus B square, ठीक है। ए की प्लेस पे minus one over five, minus one over five, B की प्लेस पे इलेवन ओवर टेन आयोटा और इलेवन ओवर टेन आयोटा। यहाँ पे जो बिटवीन वाले साइंस हैं ये फार्मूला के लिए हैं, A plus B A minus B, ये फार्मूला के मेन साइंस हैं, ठीक है। ये ए प्लस बी को और ये वाली वैल्यू ए माइनस बी को रिप्रेजेंट कर रही है। इसको हमने A square minus B square में हमने इनको क्लोज कर देना है, ठीक है। A square minus B square में क्लोज हो गया ये। अब इसको आगे फर्दर सॉल्व कर लेते हैं। तो माइनस का स्क्वायर लें, माइनस के स्क्वायर का मतलब है माइनस को माइनस से मल्टीप्लाई करें तो आ जाएगा प्लस, और वन के स्क्वायर का मतलब है वन, वन वन ज़ार वन ही होता है, और फाइव का स्क्वायर, फाइव के स्क्वायर का मतलब है फाइव मल्टीप्लाई बाय फाइव, तो फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई करें तो क्या आ जाता है ट्वेंटी फाइव, तो यू यहाँ पे आ गया ट्वेंटी फाइव। फिर आ गया माइनस का साइन, तो यहाँ पे है इलेवन स्क्वायर, इलेवन स्क्वायर का मतलब है कि हमने इलेवन को इलेवन के साथ ही मल्टीप्लाई करना है। इलेवन को इलेवन से मल्टीप्लाई करें तो वन वन टाइम वन और वन वन टाइम वन, फिर यहाँ पे वन वन टाइम आ गया वन और यहाँ पे वन को वन से मल्टीप्लाई किया तो आ गया वन। अब इनको ऐड कर लेंगे वन और वन प्लस वन टू और आ गया वन, तो यूँ हमारे पास इलेवन का स्क्वायर लेने से क्या आ जाता है वन ट्वेंटी वन, तो यहाँ पे आ गया वन हंड्रेड ट्वेंटी वन, डिवाइड में है टेन स्क्वायर, तो टेन के स्क्वायर का मतलब है कि हमने टेन को टेन के साथ ही मल्टीप्लाई करना है, तो टेन टेन टाइम क्या आ जाएगा हंड्रेड, तो यूँ टेन का स्क्वायर लिया तो आ गया हंड्रेड और अयोटा है और अयोटा का स्क्वायर लिख देंगे यहाँ पे, ठीक है।
अब इसको आगे मज़ीद सॉल्व करते हैं। वन ओवर ट्वेंटी फाइव वैसे का वैसे ही minus one twenty one over hundred ये भी वैसे का वैसे ही लिख दिया। और यहाँ पे है अयोटा स्क्वायर और अयोटा स्क्वायर इक्वल होता है माइनस वन के, ठीक है। तो अयोटा स्क्वायर की प्लेस पे हमने लिख देना है माइनस वन। अब इसको आगे मजीद सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास है वन ओवर ट्वेंटी फाइव, ये वैसे का वैसे ही, ये माइनस का साइन ब्रैकेट मीन मल्टीप्लाई इस माइनस के साइन के साथ मल्टीप्लाई करेगा तो यहाँ पे प्लस आ जाएगा, और वन ट्वेंटी वन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन ट्वेंटी वन ही आ जाएगा और डिवाइड में आ जाएगा हंड्रेड, ठीक है। ये माइनस इस माइनस वन से जो कि इस वैल्यू से मल्टीप्लाई कर रहा है, इस माइनस वन से अयोटा स्क्वायर की प्लेस पे ये माइनस वन आया है, तो इस माइनस को इस माइनस वन माइनस से मल्टीप्लाई किया तो माइनस को जब माइनस के साइन के साथ मल्टीप्लाई किया जाता है तो आंसर प्लस आता है, इसलिए इसकी जगह आ गया प्लस, और वन ट्वेंटी वन को वन से मल्टीप्लाई करके वन ट्वेंटी वन ही और डिवाइड में आ गया हंड्रेड, ठीक है। अब यहाँ पे देखें ट्वेंटी फाइव और हंड्रेड, इन दोनों का हमने एलसीएम ले लेना है हंड्रेड और ट्वेंटी फाइव। तो अगर हम फाइव का टेबल यूज़ करते हैं तो फाइव टू टाइम टेन और साथ में ये zero, five twenty time hundred और फाइव फाइव टाइम ट्वेंटी फाइव। फिर अगेन फाइव का टेबल यूज़ कर लेते हैं, फाइव फोर टाइम ट्वेंटी और फाइव वन टाइम फाइव। अब फोर रिक्वायर है तो टू टू टाइम फोर और फिर टू वन टाइम टू। तो इस तरह इन तमाम नंबर्स को मल्टीप्लाई करें तो टू टू ज़ार फोर, फोर फाइव ज़ार ट्वेंटी और ट्वेंटी को फाइव से मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास हंड्रेड आ जाता है। तो यूँ ट्वेंटी फाइव और हंड्रेड का जो एलसीएम है वो हमारे पास क्या आ गया, हंड्रेड। हंड्रेड को ट्वेंटी फाइव पे डिवाइड करना है, ठीक है। तो ट्वेंटी फाइव का टेबल अगर हम फोर टाइम रीड करें तो four five time twenty, zero two carry, four two time eight और टू टेन हो जाते हैं, ठीक है। तो यूँ हंड्रेड को ट्वेंटी फाइव से डिवाइड किया जाए तो हमारे पास क्या आंसर आ जाता है, twenty five one time twenty five और ट्वेंटी फाइव फोर टाइम हंड्रेड होता है, ठीक है। हंड्रेड को ट्वेंटी फाइव पे डिवाइड किया आंसर आया फोर, फोर को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो four one time four. LCM को डिनोमिनेटर पे डिवाइड करना होता है, डिवाइड करने से जो आंसर आता है उसको ऊपर वाले से मल्टीप्लाई करना होता है। इसी तरह इन स्टेप्स को इधर भी रिपीट करेंगे। हंड्रेड को हंड्रेड पे डिवाइड किया, hundred divide by hundred, hundred hundred से कैंसिल, वन आ गया, वन को वन ट्वेंटी वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन ट्वेंटी वन ही आ जाएगा। और अब इन दोनों वैल्यूज़ को हम प्लस कर लेते हैं, वन ट्वेंटी वन और इसमें हम ऐड करेंगे फोर को, तो फोर प्लस वन हमारे पास आ गया फाइव और नेक्स्ट आ गया टू और नेक्स्ट आ गया वन। तो फोर में वन ट्वेंटी वन ऐड करने से आ गया वन ट्वेंटी फाइव और डिवाइड में आ गया हंड्रेड। तो अब हमें फाइव के टेबल से इन दोनों वैल्यूज़ की कटिंग कर सकते हैं, तो फाइव के टेबल से इन दोनों वैल्यूज़ को हम कट करेंगे, ठीक है। फाइव के टेबल से इनकी कटिंग पॉसिबल है तो फाइव के टेबल से इनकी कटिंग कर लेते हैं। वन ट्वेंटी फाइव को फाइव पे डिवाइड करके चेक करते हैं, फाइव टू टाइम टेन और टू माइनस ज़ीरो टू और फाइव को ड्रॉप किया और फिर फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव। तो इट मीन्स के फाइव का टेबल अगर ट्वेंटी फाइव टाइम रीड किया जाए तो वन ट्वेंटी फाइव आ जाता है। तो यहाँ फाइव के टेबल से five twenty five time one twenty five और फाइव टू टाइम टेन और साथ में आ गया ज़ीरो, तो आ गया ट्वेंटी फाइव ओवर ट्वेंटी। तो ये अगेन फाइव के टेबल से कट हो जाते हैं, फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव और फाइव फोर ज़ार ट्वेंटी। तो यूँ आंसर फाइनल आ गया फाइव डिवाइडेड बाय फोर। ठीक है, ये हमारे पास जो है वो z को z बार के साथ मल्टीप्लाई करने से, सिंप्लीफाई करने से हमारे पास आ गया आंसर फाइव डिवाइडेड बाय फोर।